है आज हम लोग कोशंव करेंगे नुम्बर टू पॉइंट तो देखें आपर कोशंव में क्या कह रहे हैं कोश्ण में कहा रहा है आप से एक सेकेंड ठीक है बड़ा ही इजी कोश्चन है सबसे पहले हम देख लेते हैं हमें दिया क्या है तो हमें कह रहे हैं कि तोहिकना क्यस्तने कदना किटना एक टौइंट फैइव औरником टीैंक एक कोलाम श्फी कर्क और यहुट्पिक्म और हुआ बताने इसमें किटने नंबर आफ अलेक्ट्राइब तो हमने सिंपल सब्सक् dil ऑन रहा अधा वे यहिझा तो इतने चार्ज में कितने इलक्ट्रॉन मुझूद होंगे तो देखें आगर हम कुलाम को यहीं पर रखें तो यह वैल्यू हमारी इधर चली जाएगी पता चल देगा कि कि एक कुलाम में यानि यानि वण इतने फैक्ट्रॉन तो एक कुलाम की मोंझे मंईश सकते हिन रखroeर हो एक इंस ना Religion नीज्ट जाए अनुए और कि इलेक्ट्रॉन ठीक है तो हम क्या करें कि यह जो कुलाम हमारा लिखा हुआ है इस कुलाम की देकर हम यह वैल्यू रखें तो क्या है वन वाइंट शिक्स इंटु टेंगी पाव माइनस 19 कुलाम यानी इतने चार्ज में हमें पता चलेंगे कि कितने लेक्ट्रॉन मौजूद है तो सब्सक्वन क्या करेंगे इस वैल्यू को करेंगे डिवाइट कर देंगे समझ में कि नहीं कि ह more of electron in particles कितने हो जाएंगे गर हमें पावने पतें हुद हैं तो हम उसके लिए क्या करने वाले हैं हम उस क्जिए 2.5 10 की माइन- 16 को हम डिवाइट कर देने वाले से एक Nichoin के ही चार्ड से हैं एक Nick it रुंट का चार्ज इतना है हम इससे डिवाइट »D दीम कैज़ समझ यह सब्सक्राइब तो देख यह इसे वह धारण समझेगा मान लिजिए माल दीजे एक कोई पार्टिकल है ठीक है और उस पार्टिकल के उपर 10 का चार्ज मुझूद है दस कुलाम का चार्ज मुझूद है और आपके पास 100 पार्टिकल्स है आपके पास क्या है 100 कुलाम चार्ज मुझूद है एक पार्टिकल पर 10 कुलाम का चार्ज मुझूद है और एक पार्टिकर इतने चार्जिकेडी करता है एक लेक्टॉन पर इतना चार्ज है तो इसमें कितने लेक्टॉन हो होगी तो इस साल आ इसको अजयेगा इसके लिख लेते हैं है याह धो दो सक्केशर होने माला है क्या हो जायगा अपर का टिन की पर माइनां सिक्स्टीन है और क्या द टू पर आपान क्या हों बस claims हुबब के पच्चिस रटे सोब इवाइट कर देज इड़ां रबाइटि कर लेते हैं ऊप्षी सोल्ग नोग लगाएंगी जीरो बढ़ा लेंगे। बचेगा दस पॉइंट लगा जीरो बढ़ा लिए कि चला चैज़ा देगे तो आगए एक पाच्छे आगया एक पाच्छे तो यह आगे हमारे पार 1.56 इंटू 10 की पावर 3 और करना चाहे हो और कर लिए इसको गुणा भी कर देंगे तो किता है को 1562 लगभग में इतने इलेक्टॉन मजूद हो गया है समझ में आया हो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बहुत बहुत धन्यवाद